नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित एस्ट्रोलॉजर। आज हम बात करेंगे आपके Gold Silver में क्या स्थितियां बन सकती हैं और आप लोगों को जानकारी दूंगी और क्रूड ऑयल में क्या स्थिति हो सकती है, एक अनुमानिक अंदाज एस्ट्रोलॉजी के बेस पे आप लोगों को बतलाऊंगी। जैसा कि आज हमने मार्केट देखा, गोल्ड और सिल्वर और क्रूड ऑयल में भी हमको अच्छी गिरावट आज देखने को मिली थी और इसके साथ ग्रह नक्षत्रों का जो प्रभाव पड़ता है समस्त ब्रह्मांड पे पड़ता है, चाहे कोई व्यक्ति माने या ना माने। और हम इसी की गणना, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र हमारे द्वारा नहीं बनाया गया है, यह ईश्वर के द्वारा बनाया हुआ शास्त्र है और उसी का अध्ययन करके आप लोगों को जो है इतनी गणनाएं निकाल करके जानकारियाँ दी जाती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि सोमवार के मार्केट में क्या स्थिति आपके बनेगी, यानी कि सोमवार से लेकर के शुक्रवार तक का आपका मार्केट कैसे रहने वाला है और क्या ग्रह स्थिति बना रहे हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यानी कि पाँच से लेकर के नौ, आपके नौ फरवरी तक का मार्केट कैसा रहेगा Gold Silver क्रूड ऑयल आदि में। तो जी हाँ दोस्तों, एक जानकारी आपको दे रही हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए और आप हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ share market के एस्ट्रोलॉजी में आप गोल्ड है, सिल्वर है, Nifty, Nifty bank, crude oil का जो है दैनिक, वीकली, मंथली प्रेडिक्शन ले सकते हैं, टाइम फ्रेम जान सकते हैं, मार्केट के क्या लेवल बन सकते हैं वह भी जान सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आज ही गोल्ड में जो लेवल निकाला गया था तो बासठ हज़ार पाँच सौ इक्यासी तक का जो है लेवल निकाला गया था, लेकिन गोल्ड का मार्केट इससे भी ज़्यादा नीचे गया। सिल्वर के लिए सत्तर हज़ार आठ सौ जो है सत्तर हज़ार आठ सौ तक निकाला था, तो इतने आगे जो है इसका मार्केट गया। तो एक प्रकार एक अनुमान निकाला जाता है तो वह बड़ा सही और सटीक साबित होता है। अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से आपका सोमवार का मार्केट रहने वाला है। यानी कि सबसे पहले तो हमारी गणना पंचांग बेस पर ही आधारित रहती है। तो जी हाँ दोस्तों, सोमवार का दिन रहेगा और इसमें दिन है जो है ज्येष्ठा नक्षत्र का प्रभाव रहने वाला है। अनुराधा ज्येष्ठा नक्षत्र का प्रभाव पूरे दिन रहेगा। इसके साथ वृश्चिक राशि पूरे दिन रहने वाली है और इसके साथ जो है रात को <clears throat> नौ बजकर के तिरालीस मिनट से मंगल जो है मकर राशि में प्रवेश करेंगे और इनका भी हमको प्रभाव ज़बरदस्त देखने को मिलेगा। और लग्न बन रही है मीन, जो कि जो है कि मंदे की राशि भी कही जाती है मीन, तो यह लग्न बन रही है जो है आपके नौ बजे के मार्केट के लिए। और यदि हम इस दिन देखेंगे तो ज्येष्ठा नक्षत्र में अश्विनी, स्वाति, पुष्य नक्षत्र का भेद रहेगा। अब हम देखते हैं कि कौन से ग्रहों के प्रभाव के कारण मार्केट क्या स्थिति बना सकते हैं।
तो जी हाँ दोस्तों, यदि इस दिन हम मार्केट की अनुमान देखते हैं तो इस दिन जो है मार्केट में कुछ मद्दी के बाद जो है हमको सुधार को देखने को मिलेगा मार्केट में। और अगला, अगली जो तारीख आती है तो आप गोल्ड में देख सकते हैं कुछ तेज़ी के योग हमको यहाँ पर देखने मिलेंगे और सिल्वर भी कुछ तेज़ी दिखा सकती है। अगला हम देखेंगे और क्रूड ऑयल में जो है यदि हम अनुमान देखेंगे एक तो क्रूड ऑयल के मार्केट में भी जो है कुछ मद्दी के बाद कुछ तेज़ी देखने को हमको मिल सकती है। अगला हम देखते हैं कि छः तारीख यानी कि छः फरवरी के मार्केट में ग्रह स्थिति, तो मंगलवार का दिन रहने वाला है। इस दिन मूल नक्षत्र रहेगा, धनु राशि का प्रभाव रहेगा। और जी हाँ दोस्तों, इस दिन धनिष्ठा नक्षत्र में सूर्य जाने वाले हैं। तो जब धनिष्ठा नक्षत्र में सूर्य जाते हैं तो कमोडिटी मार्केट में जो है कुछ तेज़ी के योग ये बना देते हैं। जैसे आपका तेल है, मूंग है, चना है, उड़द है, इनके साथ ही साथ धातुओं में भी ये तेज़ी के योग देते हैं। और इसके साथ सोना चांदी में भी यहाँ पर कुछ तेज़ी के योग देखने को हमको मिल सकते हैं। ऑयल में भी तेज़ी का योग ये देते हैं। अगली तारीख को हम देखेंगे क्योंकि इस दिन चंद्र और शुक्र का ज़बरदस्त योग बन रहा है और दोनों शुभ ग्रह हैं और किसी भी जो है पाप ग्रह की दृष्टि इन पर नहीं पड़ रही है। अगला हम देखते हैं सात आपका फरवरी यानी बुधवार का दिन। तो बुधवार के दिन के मार्केट में जो रहेगा पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र रहने वाला है, धनु राशि पूरे दिन रहेगी। जी हाँ दोस्तों, इस दिन जो है पुनः श्रवण नक्षत्र में बुध का प्रवेश होगा। तो बुध का जब जब भी मार्केट में प्रवेश होता है मार्केट की दिशा ही बदल जाती है। तो जी हाँ दोस्तों, इस दिन का मार्केट मिक्स चल सकता है और यह आप रुख देख सकते हैं मार्केट का। अगली तारीख गोल्ड हो, आपका सिल्वर हो, क्रूड ऑयल हो, मिक्स ट्रेंड देखा जा सकता है। थोड़ी बहुत क्रूड ऑयल में उछाल की संभावना बन सकती है। अगला हम देखेंगे आपका आठ फरवरी यानी कि गुरुवार का दिन रहेगा इस दिन और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहने वाला है, धनु राशि का प्रभाव रहेगा और जो है आपके उसके बाद दस बजे के बाद से जो है मकर राशि का प्रभाव आ जाएगा। तो इस दिन के मार्केट की जो गणना हो सकती है, क्योंकि इस दिन ग्रह स्थिति कुछ ऐसी बन रही है कि हो सकता है हमको कुछ डाउन भी देखने को मिल सकता है। अगला हम देखेंगे तो इसमें आपको क्रूड ऑयल में जो है कुछ डाउन के बाद सुधार बन सकता है, बाकी Gold Silver में कुछ डाउन की संभावना बन सकती है। अगला हम देखते हैं आपका शुक्रवार। शुक्रवार यानी कि नौ फरवरी का मार्केट क्या होगा। तो नौ फरवरी का यदि हम मार्केट देखते हैं तो श्रवण नक्षत्र रहेगा, मकर राशि का प्रभाव रहेगा और इस दिन उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में शुक्र ग्रह का प्रवेश हो जाएगा। तो जी हाँ दोस्तों, क्योंकि ग्रहों का प्रवेश हो जाता है, जिस समय प्रवेश होता है उसके बाद से मार्केट का रुख किसी भी दिशा में चला जाता है। तो हो सकता है यहाँ पे मिक्स में आपको कुछ पॉजिटिव देखने को मिल सकता है, यह संभावनाएं बन सकती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, मैंने यह आपको एस्ट्रोलॉजी के बेस पर एक जानकारी दी है। यदि जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। और यदि आप प्रेडिक्शन लेना चाहते हैं तो हमारे कार्यालय का जो नंबर दिया हुआ रहता है इसी पे आप संपर्क करके जानकारियाँ ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।